नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, देखिए आज हम बात करेंगे immunity और antibody से संबंधित question answer के बारे में, और सब्जेक्ट अपनी वही रहेगी veterinary physiology and biochemistry. ठीक है, तो देखिए इसमें पहला क्वेश्चन है, प्राथमिक लसिका अंग का उदाहरण है bone marrow, thymus, bursa of Fabricius. देखिए जो तीनों अंग है ना वो प्राथमिक लसिका अंग के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। देखिए दूसरा क्वेश्चन है, ह्यूमोरल immunity कौन सी कोशिका प्रदान करती है? देखिए जो immunity होती है ना ये दो प्रकार की होती है, एक तो ह्यूमोरल immunity और एक सेलुलर immunity. जो ह्यूमोरल immunity होती है ना वो तो बी लिम्फोसाइट के द्वारा प्रदान की जाती है, और जो सेलुलर immunity होती है ना वो टी लिम्फोसाइट के द्वारा प्रदान की जाती है। ठीक है, तो तीसरा क्वेश्चन क्या है अपना कि सेलुलर immunity कौन सी कोशिका प्रदान करती है? तो आंसर क्या आ जाएगा? T lymphocyte. देखिए चौथा क्वेश्चन है, अविशिष्ट प्रतिरक्षा होती है, तो बताइए कौन सी होगी? जन्मजात जो प्रतिरक्षा होती है उसको क्या बोलते हैं? अविशिष्ट बोलते हैं। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन निष्क्रिय प्रतिरक्षा देता है? देखिए टीकाकरण होता है ना वो तो सक्रिय प्रतिरक्षा देता है, और संक्रमण भी क्या देता है? सक्रिय प्रतिरक्षा देता है। लेकिन निष्क्रिय प्रतिरक्षा कौन देता है? ये हम पहले भी बात कर चुके हैं। तो जो खीस होता है ना, खीस प्राकृतिक और निष्क्रिय प्रतिरक्षा देता है। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। देखिए दोस्तों छठवां क्वेश्चन है अपना कि निम्न में से कौन सक्रिय प्रतिरक्षा देता है? तो टीकाकरण होता है ना, ये सक्रिय प्रतिरक्षा देता है। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बनाता है, कौन बनाता है? त्वचा बनाती है, आंसू बनाते हैं और श्लेष्मा झिल्ली बनाती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। देखिए फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस का मतलब क्या है? इसका मतलब ये होता है कि किसी भी संक्रमण से सबसे पहले जो सामना होता है वो किसका होता है? त्वचा से होता है या फिर आंसू या श्लेष्मा झिल्ली, है ना, इन्हीं से तो होता है। या फिर बाह्य स्रावी ग्रंथियों के जो स्राव होते हैं जैसे कि लार, आंसू, आमाशय का एचसीएल, तो ये सभी क्या करते हैं? फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बनाते हैं। ठीक है, देखिए आठवां क्वेश्चन है, संक्रमण के समय थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस बनाती है, तो कौन बनाती है वो? वो बनाती है बी लिम्फोसाइट। ठीक है, देखिए नौवां क्वेश्चन है, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल का उदाहरण है, एंटीजन प्रेजेंटिंग सेल का उदाहरण है, तो बताइए क्या होगा? तो वो हो जाएगा एक तो मैक्रोफेज, एक डेंड्रिटिक सेल और एक बी सेल। इसको हम पहले पढ़ चुके हैं। आंसर क्या होगा इसका? डी हो जाएगा। ठीक है, देखिए अगला क्वेश्चन है, प्लाज्मा सेल का कार्य क्या है? देखिए प्लाज्मा सेल होती है वो क्या काम करती है बताओ? वो करती है antibody का निर्माण करती है। ठीक है, और प्लाज्मा सेल का निर्माण किससे होता है ये बताओ आप? अरे जो बी लिम्फोसाइट होती है ना, बी लिम्फोसाइट होती है वो प्लाज्मा सेल का निर्माण करती है, और प्लाज्मा सेल होती है वो antibody का निर्माण करती है। ठीक है, ग्यारहवां क्वेश्चन है, सेक्रेटरी antibody है, यानी कि स्रावी जो antibody है वो कौन सी हो जाएगी इनमें से? जो स्रावों में पाई जाती है जैसे कि दूध, आंसू, लार, इनमें पाई जाती है, वो कौन सी हो जाएगी? आईजीए। आईजी का मतलब है इम्यूनोग्लोबुलिन ए। ठीक है, देखिए बारहवां क्वेश्चन है, शरीर में सबसे कम संख्या में पाई जाने वाली इम्यूनोग्लोबुलिन है, कौन सी है? शरीर में जो सबसे कम पाई जाती है, देखिए सबसे कम पाई जाती है इम्यूनोग्लोबुलिन जी, अरे नहीं इम्यूनोग्लोबुलिन ई पाई जाती है, ठीक है। देखिए तेरहवां क्वेश्चन है, शरीर में सबसे ज़्यादा संख्या में पाई जाने वाली इम्यूनोग्लोबुलिन है, तो वो कौन सी पाई जाती है सबसे ज़्यादा? सबसे ज़्यादा पाई जाती है इम्यूनोग्लोबुलिन जी, ठीक है। देखिए चौदहवां क्वेश्चन है, बाह्य स्रावी ग्रंथियों के स्राव में कौन सी इम्यूनोग्लोबुलिन पाई जाती है? तो वो पाई जाती है आई जी ए, ठीक है। देखिए पंद्रहवां क्वेश्चन है दोस्तों कि दूध, आंसू, लार में प्रचुर मात्रा में पाई जाने वाली इम्यूनोग्लोबुलिन कौन सी है? हाँ बिल्कुल सही है, कौन सी है? आई जी ए, ठीक है। देखिए सोलहवां क्वेश्चन है, गर्भावस्था के दौरान अपरा के रास्ते भ्रूण में स्थानांतरित होने वाली इम्यूनोग्लोबुलिन कौन सी है? ठीक है, प्रेगनेंसी टाइम पर अपरा के रास्ते भ्रूण में जाने वाली जो इम्यूनोग्लोबुलिन है वो कौन सी है भाई? वो है आई जी जी, है ना, इम्यूनोग्लोबुलिन जी। देखिए दोस्तों सत्रहवां क्वेश्चन कह रहा है कि संक्रमण के दौरान शरीर में सबसे पहले स्रावित होने वाली इम्यूनोग्लोबुलिन है, बताइए। आई जी एम है ना। पहले थ्योरी को पढ़ना, थ्योरी जब आपकी कंप्लीट हो जाए ना उसके बाद आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना, कितने गलत होते हैं कितने सही होते हैं, इससे पता चल जाता है ना। देखिए अठारहवां क्वेश्चन है, द्वितीयक लसिका अंग का उदाहरण है। द्वितीयक लसिका अंग का, तो पहला क्वेश्चन आया था अपना कि प्राथमिक लस्क लसिका अंग का उदाहरण, तो प्राथमिक लसिका अंग में हमने कौन कौन से पढ़े थे बताओ? अरे बताओ, थाइमस पढ़ा था पढ़ा है, बोन मेरो पढ़ा था, बोरसाव फेब्रिसियस पढ़ा था, पढ़ा था ना। तो देखिए द्वितीयक लसिका अंग में एक तो अस्थि मज्जा आ जाएगा, प्लीहा आ जाएगा, थाइमस आ जाएगा, सही है क्या ये? सही है? अरे नहीं है भैया, वो नहीं है। अस्थि मज्जा किसमें आता है, थाइमस किसमें आता है, हैं? ये प्राथमिक लसिकांग में आते हैं और सेकंड में आएगा ये प्लीहा स्प्लीन, ठीक है। तो सही सोच के दिया करो आंसर। देखिए उन्नीसवां क्वेश्चन है, संक्रमण के समय फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बनाता है, कौन बनाता है? स्किन बनाती है कि नहीं बनाती? पहले बात कर चुके हैं हम इसकी त्वचा की, त्वचा होती है वो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बनाती है, यानी कि कहने का मतलब यह है कि संक्रमण के समय जो सबसे पहले सामना होता है वो त्वचा से ही तो होता है, त्वचा ही तो रोकने का काम करती है, ठीक है। तो उन्नीसवें का आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। देखिए बीसवां क्वेश्चन है, प्राथमिक लसिकांग है, प्राथमिक लसिकांग बताओ क्या हो जाएगा? थाइमस होगा कि नहीं होगा? होगा ना। तो इसमें सोचने की क्या बात है, जो आंसर है वो है ही है यार। देखिए इक्कीसवां क्वेश्चन है, शरीर की बीमारियों से, शरीर की बीमारियों से लड़ने की क्षमता क्या कहलाती है? बीमारियों से लड़ने की जो क्षमता होती है उसको क्या बोलते हैं? अरे प्रतिरक्षा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? immunity बोलते हैं। देखिए दोस्तों बाईसवां क्वेश्चन है, कृत्रिम सक्रिय प्रतिरक्षा का उदाहरण है। कृत्रिम और सक्रिय प्रतिरक्षा, देखिए टीका लगाते हैं वो कृत्रिम है कि नहीं है, और वो क्या प्रदान करता है? सक्रिय प्रतिरक्षा प्रदान करता कि नहीं करता? करता है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? टीकाकरण, ठीक है। देखिए तेईसवां क्वेश्चन है, जन्म के साथ प्राप्त होने वाली रोग प्रतिरोधक क्षमता जो जन्म के साथ प्राप्त हो रही है वो कैसी होगी? एक तो निष्क्रिय होगी, ठीक है, कैसी होगी? अरे बताओ ना कैसी होगी? अरे जन्म के साथ पैदा होगी उसको जन्मजात ही तो बोलेंगे यार, इसमें सोचना क्या है, जन्म के साथ प्राप्त हो रही है तो जन्मजात प्रतिरक्षा, इसमें सोचना क्या। देखिए चौबीसवां क्वेश्चन है, बाह्य संक्रमण या टीकाकरण की प्रतिक्रिया में शरीर द्वारा antibody बनाने से प्राप्त होने वाली रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या कहलाती है? दोबारा पढ़िए आप, है ना, थोड़ा सा फास्ट पढ़ दिया है। बाह्य संक्रमण या टीकाकरण की प्रतिक्रिया में शरीर द्वारा antibody बनाने से प्राप्त होने वाली रोग प्रतिरोधक क्षमता कहलाती है। सक्रिय प्रतिरक्षा कहलाएगी या नहीं कहलाएगी? बताओ क्या कहलाएगी? सक्रिय प्रतिरक्षा, ठीक है, यानी कि हम खुद पैदा कर रहे हैं। प्राकृतिक सक्रिय प्रतिरक्षा का उदाहरण है, प्राकृतिक, ये अच्छा क्वेश्चन है। देखिए ये टीकाकरण सक्रिय प्रतिरक्षा का उदाहरण तो है, लेकिन प्राकृतिक नहीं कृत्रिम है, तो ये तो आंसर होगा नहीं, है ना। तो बताओ, कोलेस्ट्रम निष्क्रिय प्रतिरक्षा का उदाहरण है, प्राकृतिक का तो है लेकिन निष्क्रिय, तो अब आंसर इनमें से होगा, या तो ये होगा या ये होगा। अब बताइए इनमें से कौन सा होगा? अरे ये होगा ना बाह्य संक्रमण, बाह्य संक्रमण प्रकृति से ही तो प्राप्त होता है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। देखिए छब्बीसवां क्वेश्चन है, टीकाकरण किस प्रकार की प्रतिरक्षा देता है? टीकाकरण देता है ना, वो देता है कृत्रिम प्रतिरक्षा। कौन सी देता है? कृत्रिम देता है और सक्रिय देता है भाई, है ना। आंसर ए हो जाएगा। मजा आ रहा है ना क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ऐसे ही मजा आएगा जब थ्योरी पढ़ के करोगे तो। देखिए अगला क्वेश्चन है कि शरीर में antibody उत्पादन को तेज करने वाला पदार्थ। अरे antibody उत्पादन कब बढ़ेगा? जब शरीर में संक्रमण होगा तभी तो, है ना। और संक्रमण का मतलब क्या है? एंटीजन। एंटीजन का मतलब कोई बाह्य पदार्थ, वही तो है। जब ये बाह्य पदार्थ शरीर में प्रवेश करेगा तो antibody का उत्पादन बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? क्योंकि antibody से लड़ेगी, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा सत्ताईसवें का? एंटीजन हो जाएगा, ठीक है। देखिए अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, antibody की प्रकृति होती है। अरे भाई क्या गजब क्वेश्चन है, क्या प्रकृति होती है? ग्लाइकोप्रोटीन। ग्लाइको मतलब ग्लूकोज और प्रोटीन, ऐसा ही है ना। तो प्रकृति क्या हो जाएगी? ग्लाइकोप्रोटीन, ठीक है। चलो देखिए उन्नीस उनतीसवां क्वेश्चन है, शरीर में संक्रमण के विरुद्ध लड़ने वाला पदार्थ कौन सा भाई? संक्रमण के विरुद्ध कौन लड़ेगा? अरे antibody लड़ेगी या एंटीजन लड़ेगा? एंटी, एंटीजन तो हो नहीं सकता, एंटीजन तो वो होता है जिसकी वजह से संक्रमण होता है, तो लड़ेगा कौन? या तो antibody लड़ेगी हैं या एंटीजन लड़ेगा। एंटीजन और प्रतिजन में कोई अंतर नहीं है बीड़ू, समझा करो यार आप कहाँ खो रहे हो, हैं, थोड़ा सा दिमाग लगाओ। देखो एंटीजन और प्रतिजन, इसने एंटी का प्रति हिंदी में लिख दिया, बाकी और कुछ नहीं है। आंसर क्या जाएगा? बी जाएगा, है ना। देखिए तीसवा क्वेश्चन है, जन्मजात प्रतिरक्षा मुख्यतः किससे मिलकर बनी होती है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जन्मजात प्रतिरक्षा होती है वो किससे मिलकर बनी होती है? बात हो रही है किसकी? जन्मजात की। तो देखिए एक तो वो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस से मिलकर बनी होती है और एक सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस से मिलकर बनी होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठीक है। चलो इकतीसवां क्वेश्चन है, विशिष्ट प्रतिरक्षा मुख्यतः किससे मिलकर बनी होती है? विशिष्ट प्रतिरक्षा होती है वो किससे मिलकर बनी होती है? तो वो बनी होती है थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस से, ठीक है। देखिए दोस्तों बत्तीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सेकंड लाइन ऑफ डिफेंस नहीं बनाता है? कौन नहीं बनाता? त्वचा, क्योंकि त्वचा क्या बनाता है? फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बनाता है भैया, भूलना नहीं है कभी भी। त्वचा होती है ना वो फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस बनाता है, तो सेकंड का तो सवाल ही नहीं है, ठीक है। बाकी बच्चे कोचे सब सेकंड में आएंगे। देखिए तैंतीसवां क्वेश्चन है, भक्षण करने वाली कोशिका, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, पहले भी हम बात कर चुके हैं पिछली वीडियो में। भक्षण करने वाली कोशिका, देखो न्यूट्रोफिल होती है वो तो सबसे पहले भक्षण करने का काम करती है, ठीक है। और इओसिनोफिल ये भी भक्षाणु कोशिका है, तो आंसर या तो ये तो हो नहीं सकता, उपरोक्त सभी तो, तो बताओ आंसर क्या होगा? तैंतीसवें का आंसर भैया यही होगा, क्योंकि डेंड्रिटिक सेल होती है ना वो भी भक्षाणु कोशिकाएं होती हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी हो जाएगा। अगर इसकी जगह बेसोफिल होता तो फिर आंसर क्या आ जाता? बेसोफिल आ जाता, ठीक है। जन्म के बाद अर्जित की गई रोग प्रतिरोधक क्षमता क्या कहलाती है? क्या कहलाती है? विशिष्ट प्रतिरक्षा कहलाती है, ठीक है। देखिए पैंतीसवां क्वेश्चन है, कृत्रिम सक्रिय प्रतिरक्षा का उदाहरण। कृत्रिम, कृत्रिम है और सक्रिय प्रतिरक्षा, तो बताइए कृत्रिम और सक्रिय प्रतिरक्षा का उदाहरण। देखिए यह तो हो नहीं सकता और यह भी नहीं हो सकता, तो आंसर इनमें से होगा, दो में से, बताइए कौन सा होगा? तो ये हो जाएगा टिटेनस टॉक्सॉइड, ठीक है। छत्तीसवां क्वेश्चन है, पहले तो दोस्तों आप उनको क्रॉस करना जो आंसर हो ही नहीं सकते ना, उनको तो अलग हटा दो, फिर उनमें से सेलेक्ट कीजिए जो हो सकते हैं। तुक्का देने का बेस्ट तरीका है ये, है ना। एंटी टेटेनस सीरम किस प्रकार की प्रतिरक्षा प्रदान करता है? एंटी टेटेनस सीरम किस प्रकार की प्रतिरक्षा प्रदान करता है? तो ये प्रदान करता है कृत्रिम निष्क्रिय प्रतिरक्षा, ठीक है। देखिए सैंतीसवां क्वेश्चन है, शरीर में सीधे antibody डालने से प्राप्त होने वाली रोग प्रतिरोधक क्षमता कहलाती है। शरीर में सीधे सीधे डाल रहे हैं तो ये तो पक्का है कृत्रिम होगी, है ना, और सक्रिय होगी, तो आंसर क्या हो जाएगा? अरे निष्क्रिय प्रतिरक्षा होगी, ठीक है। क्या होगी? निष्क्रिय प्रतिरक्षा। देखिए अड़तीसवां क्वेश्चन है, प्राथमिक लसिका अंग का कार्य। प्राथमिक लसिका अंग का कार्य क्या है? देखिए एंटीजन से क्रिया करना, ये तो नहीं है, कोई काम नहीं है। तो अगला है लिम्फोसाइट का निर्माण करना, ये बिल्कुल सही है, और लिम्फोसाइट का परिपक्वन, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा। ये दोनों कार्य किसके हैं? प्राथमिक लसिका अंग के, ठीक है। देखिए उनतालीसवां क्वेश्चन है, लिम्फोसाइट शरीर में संक्रमण कहाँ से लड़ती हैं भैया? लिम्फोसाइट शरीर में संक्रमण से कहाँ लड़ती हैं? लिम्फोसाइट होंगी वो कहाँ लड़ेंगी बताओ? कहाँ लड़ेंगी? अरे द्वितीयक लसिका अंग में लड़ेंगी ना, कहाँ लड़ेंगी? द्वितीयक लसिका अंग में, ठीक है। देखिए चालीसवां क्वेश्चन है, नीचे दिए गए लसिका अंगों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। पढ़ लो भैया, ध्यान से पढ़िए ना, मिस्टेक नहीं जाए। पढ़ो, मैंने तो पढ़ रखे हैं।
पढ़ लिए? चलो देखो अब, thymus, spleen, lymph node, bone marrow और अपेंडिक्स, उपरोक्त में से द्वितीयक लसिका अंग कौन से छांटो। पहले तो उनको कैंसिल करो, इनमें से जो प्राथमिक लसिका अंग है ना, कैंसिल करो उनको। देखिए प्राथमिक लसिका अंग कौन से, एक थाइमस, इसको कैंसिल करो, ये नहीं हो सकता। और कौन सा है, बोन मेरो, ये नहीं हो सकता, ठीक है। तो देखिए अब इसमें पूछ रहा है कि द्वितीयक लसिका अंग कौन कौन से हैं, तो छांट लीजिए, इसमें क्या दिक्कत आ रही है, अब कैंसिल तो कर ही दिया हमने, है ना। तो एक तो देखिए दो हो जाएगा, तीन हो जाएगा और पाँच हो जाएंगे, तो आंसर क्या आ जाएगा अपना सी आ जाएगा, ठीक है, दो तीन पाँच। देखिए इकतालीसवां क्वेश्चन है, द्वितीयक लसिका अंग का उदाहरण नहीं है। द्वितीयक लसिका अंग का उदाहरण नहीं है, कौन कौन से नहीं है? देखिए देखिए बुरसा ऑफ फेब्रिसियस किसका उदाहरण है ये? ये किसका उदाहरण है? प्राथमिक लसिका अंग का, ठीक है। और अरे यही तो होगा आंसर यार, समझ नहीं रहे आप। ये क्या पूछ रहा है? द्वितीयक लसिका अंग का उदाहरण नहीं है। स्प्लीन द्वितीयक लसिका अंग है, लिम्फ नोड द्वितीयक लसिका अंग है, पेयर पचेज भी द्वितीयक लसिका अंग है। तो भैया आंसर तो यही होगा ना। नहीं पूछ रहा है ये कि द्वितीयक लसिका अंग का उदाहरण नहीं है, तो बुरसा ऑफ फेब्रिसियस किसका उदाहरण है? प्राथमिक लसिका अंग का उदाहरण है कि नहीं है? तो आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा प्यारे। देखिए अगला क्वेश्चन है, टी लिम्फोसाइट के बारे में असत्य कथन। क्या असत्य कथन है? ये थाइमस में परिपक्व होती है, होती है कि नहीं होती? नहीं होती। बोन मेरो में परिपक्व होती है, है ना। यह सेलुलर immunity प्रदान करती है, करती है कि नहीं करती? यह antibody का निर्माण करती है, यह थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस बनाती है। बताइए आंसर क्या होगा? आंसर हो जाएगा सी। यह गलत है, बाकी ये सब सही है, ठीक है। यह गलत है, यानी कि antibody का निर्माण करती है, यह गलत है, क्योंकि antibody का निर्माण कौन करती है बताओ? अरे बी लिम्फोसाइट करती है यार, समझा करो। फिर देखिए दोबारा इस क्वेश्चन को समझिए। टी लिम्फोसाइट के बारे में असत्य कथन, हमको क्या देखना है कि गलत कौन सा है। थाइमस में परिपक्व होती है, बिल्कुल सही है। सेलुलर immunity प्रदान करती है, बिल्कुल सही है। थर्ड लाइन ऑफ डिफेंस बनाती है, बिल्कुल सही है। लेकिन यह गलत है कि यह antibody का निर्माण करती है। antibody निर्माण कौन करती है? बी सेल करती है या बी लिम्फोसाइट करती है, ठीक है। तो आंसर सी हो जाएगा, समझे। तैंतालीसवां क्वेश्चन कह रहा है, क्या कह रहा है? टी लिम्फोसाइट शरीर को संक्रमण से कैसे बचाती हैं? टी लिम्फोसाइट होती है वो शरीर को संक्रमण से कैसे बचाती है? लिम्फोकाइन बनाकर बचाती है या antibody बनाकर या न्यूट्रोफिल बनाकर या हार्मोन बनाकर। हार्मोन नहीं हो सकता, न्यूट्रोफिल नहीं हो सकता, ठीक है। आंसर जाएगा ए और बी में से, तो कौन सा आंसर होगा? आंसर होगा ए, लिम्फोकाइन बनाकर, ठीक है। चौवालीसवां क्वेश्चन है, रूमंती मादा जानवरों के कोलोस्ट्रम में सबसे ज़्यादा पाई जाने वाली antibody कौन सी है? तो वो हो जाएगी इम्यूनोग्लोबुलिन जी। कौन सी हो जाएगी? इम्यूनोग्लोबुलिन जी। अगला क्वेश्चन है कि antibody में फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस कहलाती है। antibody में फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस क्या कहलाती है? कौन कहलाती है? कैसे कहलाती है? आईजीएम कहलाती है, ठीक है।
देखिए छियालीसवां क्वेश्चन है, परजीवी जनित रोगों के विरुद्ध सबसे ज़्यादा स्रावित होने वाली antibody, परजीवी जनित रोगों के विरुद्ध सबसे ज़्यादा स्रावित होने वाली antibody कौन सी होगी? कौन सी होगी? आईजीई, जो कि सबसे कम संख्या में पाई जाती है, सबसे कम मात्रा में पाई जाती है। ठीक है दोस्तों, तो ये अपने छियालीस question answer यहीं पर कंप्लीट होते हैं। वीडियो को पूरा देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पढ़ते रहिए, ऐसे ही मेहनत करते रहिए, ठीक है। और आगे आपको वीडियो ऐसी मिलती रहेंगी। और जो सी सब्जेक्ट की वीडियो चाहिए आप कमेंट करके बता दिया करो। किसी भी क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम हो ना तो भी पूछ लिया करो, ठीक है। बाकी कोई दिक्कत नहीं है।